मध्यप्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंग आज उद्जैन में आयोजित हल्ला बोल कार्यत्रम में शामिल होने पहुँचे शहीद पार्क पर आयोजित हुए इस कार्यत्रम में शामिल होने के बाद आप कोठी स्थित प्रशासनिक भवन पहुँचे बंद के बावजूद गर्भग्रेह में एंट्री और आम श्रधालों को रेलिंग से दर्शन करवाने जैसे मामलों को लेकर राज्यपाल के नाम कलेक्टर को लेकर ग्यापन दिया गया ग्यापन देने के बाद उर्व मुख्यमंत्री दिगविजय सिंग ने मीडिया से चर्च आई दे रहा है उन्होंने मंत्री गोविन सिंग राजपूत के मामले में कहा कि वाकई में यह प्रकरण इतना दंभीर है कि सुप्रीम कोट ने इसे संग्यान में लिया है यह अच्छी बात है यह भी बताया कि कुश्वा समाज की जमीन हडपने का शड्यंत्र रचा गया है यह जमीन बेशकीमती हैं इस जमीन को लेकर ही वह व्यक्ती मंत्री गोविन सिंग राजपूत से मिलने गया था तब ही से वह गायप था कई बार इस मामले को लेकर पुलीस को शिकायत की गई और अन्य अधिकारियों से भी पीरित परिवार मिला लेकिन जब कोई कारवाई नहीं हुई तो सुप्रीम कोर्ट में इस मामले में निरने लेते हुए प्रदेश के बाहर के चार IPS अफसर को इस मामले की जाच के निर्देश दिये हैं दिगविजय सिंग ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दिये गए बयान को आड़े हाथो लेते हुए भी कहां कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश को नुकसान पहुचा रहे हैं वह भाशन में कह रही हैं कि हमने 25,000 करोड लोगों को गरीबी से बाहर कर दिया है जबकि वह सरासर जूट बोल रही है विपक्ष के नेता राहूल गांधी को 15 अगस्त पर 1st बेंच पर ना बिठाने पर कहा कि यह सरकार की हीन मान सकता है उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था गरीबी से बाहर में कर दिया पहली बात यह है कि मैंने इकनामिक सर्वेय रिपोर्ट आप पढ़ ली उसमें साफ दिखा है कि लोगों के घरू खर्चे बढ़ जाने इसके जो प्रमान आये हैं उसके कारण सब लोग गरीवी से बाहर आ गए अब आप समझेए कि घरू खर्च बढ़ने से गरीवी कहा से खतब होगी गरीवी तो बढ़ गई तो इस तरह से जूटे बात करते हैं इससे हम लोगों सब को इस बारे में जिलता है तो कि अमीर होता जा रहा है गरीवी करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें